एक बार अर्जुन ने कृष्ण से पूछा, माधव, ये सफल जीवन क्या होता है? कृष्ण अर्जुन को पतंग उड़ाने ले गए. अर्जुन कृष्ण को ध्यान से पतंग को उड़ते देख रहे थे. थोड़ी देर बाद अर्जुन बोले कि अधव, ये धागे की वजह स पतंग अपनी आजादी से और उपर की ओर नहीं जा पा रही है. क्या हम इसे तोड़ दें? ये और उपर चली जाएगी. कृष्ण ने धागा तोड़ दिया. पतंग थोड़ा सा और उपर गई और उसके बाद लहरा कर नीचे आई और दूर अंजान जगह पर जाकर गिर ग घर, परिवार, अनुशासन, माता-पिता, गुरु और समाज और हम उनसे आजाद होना चाहते हैं. वास्तव में यही वो धागे होते हैं जो हमें उस उचाई पर बना के रखते हैं. इन धागों के बिना हम एक बार तो उपर जाएंगे. परन्तु बाद में हमारा वो ही हश जो बिन धागे की पतंग का हुए. निशकर्ष, जीवन में यदि तुम उचाईयों पर बने रहना चाहते हो तो कभी भी इन धागों से रिष्टा मत तोरना.